हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ दीप्ति। मेरी YouTube channel learn with me में आप सबका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हो कि मैं इस चैनल पर क्राफ्ट रिलेटेड और कुकिंग रिलेटेड वीडियोस डालती रहती हूँ। तो आज मैंने ये एक खूबसूरत प्लांटर बनाया है। वैसे मैंने बहुत ही सिंपल रखा है, लेकिन साथ में ही खूबसूरत है ना फ्रेंड्स। आपको कैसा लगा ये मुझे बताना। मैंने ये नया नहीं ख़रीदा, मेरे पास एक पुराना ये प्लांटर पड़ा था, बहुत पुराना था और ऐसे ही पड़ा था, तो मैंने सोचा कि चलो इसकी खूबसूरती बढ़ा देते हैं। इसके ऊपर मैंने एक्रेलिक ब्लैक पेंट कर दिया है। ये अभी एक बार ही किया है, दूसरी बार करना पड़ेगा। दो कोट लगाने के बाद मेरा ये प्लांटर रेडी है। वैसे मैंने कुछ सोचा नहीं था कि मैं इसके ऊपर क्या करूँगी। सोचा चलिए इसे खूबसूरत कलरफुल बना दिया जाए तो मंडाला आर्ट कैसा रहेगा। इसके लिए मैंने कुछ एक्रेलिक पेंट्स ले लिए हैं। ज़्यादा कलर्स का इस्तेमाल मैं यहाँ नहीं करने वाली।
दो से तीन कलर का ही यूज़ किया है मैंने।
साथ में डोटिंग टूल ले लिए हैं जो इस आर्ट के लिए ज़रूरी है। ये टूल्स अगर नहीं है तो भी चल जाएगा। देखिए मैंने यहाँ पर पेंसिल ही यूज़ की है बड़ा डॉट बनाने के लिए। ऐसे कुछ भी आप ले सकते हो छोटा और बड़ा डॉट बनाने के लिए। वाइट के बाद अब मैंने ले लिया है पिंक कलर। सब एक्रेलिक कलर ही लिए हैं। मंडला आर्ट में अगर आपके कलर्स ज़्यादा थिक हो तो आप मीडियम का यूज़ कर सकते हो, जिससे आपके डॉट परफेक्ट बनेंगे, थोड़े से उभरे हुए। मन में जो डिज़ाइन आती जा रही है वो मैं करती जा रही हूँ। फ्रेंड्स, अभी तक आपने जो मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर देना, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी ज़रूर कर देना। ऐसे ही सबको कुछ न कुछ क्रिएटिविटी करते रहना चाहिए। मेरा ये वीडियो देखकर आपको थोड़ा भी इंस्पिरेशनल लगता है और आप कुछ भी बनाते हो तो प्लीज़ मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर ज़रूर शेयर करना। मंडला आर्ट वैसे बहुत ही इजी होता है, ट्राई करो तो कोई भी कर सकता है। दिखने में इजी है, थोड़ा ट्रिकी भी होता है। थोड़ी सी प्रैक्टिस के बाद कोई भी ठीक से बना सकता है। मंडाला आर्ट से मैंने कई सारी आइटम बनाई है। प्लांटर्स, कोस्टर्स, क्लोक सब कुछ बनाया है। बुकमार्क भी बनाया है। मेरे प्रीवियस वीडियो में आपको सब कुछ मिल जाएगा। अगर आपको देखना हो तो वो चेक कर सकते हो। बोतल पे भी मैंने मंडाला आर्ट किया है, आप चेक कर लेना।
बहुत ही सुंदर दिखता है। रिसेंटली मैंने एक वॉल क्लॉक बनाया है, वो भी बहुत ही सुंदर है। इसके बाद वो क्लॉक देखकर किसी को बहुत अच्छा लगा तो उन्होंने भी मुझे ऑर्डर दिया। तो सेम तो नहीं, लेकिन थोड़ा सा चेंज करके मैंने उनके लिए भी वॉल क्लॉक बनाया है। उसका भी वीडियो मैं जल्द ही डालने वाली हूँ। तो देखा आपने, मैंने टोटल तीन कलर से ही ये पूरी आर्ट की है, लेकिन कितना खूबसूरत लग रहा है। इस प्लांटर में मैंने सोच के रखा है सक्यूलेंट में लगाने वाली हूँ। पूरा पेंटिंग पूरा हो जाएगा, उसके बाद 24 आवर्स के बाद ही वार्निश करना होता है, तो बाद में वो मैं कर लूँगी। कोई भी प्रोजेक्ट आपको लंबा चलाना हो, जल्दी ख़राब नहीं होने देना है, तो वार्निश लगाना बहुत ज़रूरी है। देखिए हमारा प्लांटर रेडी हो चुका है। आपको कैसा लग रहा है? मैंने प्लांट्स लगा भी दिए और वार्निश भी कर लिया था। वीडियोस पूरे देखने के लिए धन्यवाद। लाइक करना मत भूलना प्लीज़।